नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, Madhya Pradesh के Balaghat से एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसके बाद चुनाव आयोग ने एक अधिकारी को सस्पेंड कर दिया। Congress कलेक्टर पर कार्रवाई की मांग कर रही है और चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर सवाल उठे हैं। ये तस्वीर आप देखिए जिसमें ballot paper के वोटों की छटाई हो रही है, ऐसा चुनाव आयोग का कहना है। लेकिन Congress का इस मामले में क्या आरोप है, इसके लिए Congress ने बाकायदा एक वीडियो जारी किया है और यह आरोप लगाया कि Congress ने कि निर्वाचन को कलंकित करते Balaghat कलेक्टर। Madhya Pradesh के Balaghat जिले के Collector डॉक्टर गिरीश मिश्रा ने आज 27 नवंबर को ही स्ट्रांग रूम खुलवाकर बिना अभ्यर्थियों को सूचना दिए डाक मतपत्रों की पेटियां खोल दी हैं। अंतिम सांसें गिनती शिवराज सरकार और सरकार की अंधभक्ति में लीन कलेक्टर लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरा है। Congress का एक एक कार्यकर्ता सतर्क और चौकन्ना रहे। बीजेपी की करारी हार से बौखलाई चोरी की यह सरकार और कुछ सरकारी दलाल वोट चुराने की फिराक में हैं। इसके बाद Congress ने यह वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में क्या है जरा सुनिए।
इतना गंभीर मामले को आप ऐसा कीजिए, हम लोग भी कल ट्रेनिंग लेके आए भोपाल से, हमारे को मालूम है कुछ निर्वाचन के नियम कानून।
लिखित आपको हमको सूचना देना था, उसके बाद आपको पेटी खोलना था।
बताइए आपका परिचय क्या है सर? और लिखित में हमारे को कौन- दिए हो क्या आपने?
नहीं, फोन से बुलवा रहे हैं ना, दोनों पक्ष को हम दोनों पक्ष को हम फोन से बुलवा लेते हैं, इसके बाद ही खोलते हैं।
अनुभा मुंजारे जी के किसी को? नहीं, गलत है सर, और ये तो दो तारीख को खोलना था।
मौखिक बोलना चलता है, आपको कागज में लिखित देना चाहिए।
तो इस वीडियो में बहस होती है Congress के एजेंट और यहां पर जो कर्मचारी वोटों की छटाई कर रहे हैं। कर्मचारियों का कहना था कि विधानसभा की अलग-अलग वोट छाटी जा रही हैं। इसके बाद Congress ने चुनाव आयोग को शिकायत की और चुनाव आयोग को बाकायदा ही लेटर लिखकर कलेक्टर के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है, कलेक्टर को सस्पेंड करने की मांग की है। इसे लेकर Congress ने जो लेटर लिखा है उसमें लिखा गया है कि Balaghat जिले के सभी विधानसभा क्षेत्रों के पोस्टल वोट ट्रेजरी के स्ट्रांग रूम में पुलिस सुरक्षा के अंतर्गत रखे गए थे, लेकिन कलेक्टर ने मतगणना दिनांक 3 दिसंबर से पूर्व ही आज 27 नवंबर को अनाधिकृत रूप से ट्रेजरी रूम खुलवाकर पोस्टल वोट निकलवाकर कर्मचारियों को सौंप दिए हैं, जिसमें उनके द्वारा मनचाही कार्रवाई की जा रही है। अब वो सभी मतपत्र विश्वसनीय नहीं रहे एवं संदेहास्पद की स्थिति में हैं। अतः माननीय निर्वाचन आयोग से निवेदन है कि जिला निर्वाचन अधिकारी एवं Collector Girish Kumar Mishra को तत्काल निलंबित किया जाए एवं गड़बड़ी करने वाले सभी कर्मचारियों को निलंबित कर उनके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाए। दोस्तों, इस मामले में चुनाव आयोग का यह कहना है कि सामान्य प्रक्रिया के तहत विधानसभा वार मतों की छटाई चल रही थी, लेकिन फिर नोडल अधिकारी को सस्पेंड क्यों किया गया? Congress की शिकायत के बाद तहसीलदार और चुनाव आयोग के नोडल अधिकारी हिम्मत सिंह को सस्पेंड कर दिया गया। जब सब कुछ सामान्य था तो एक अधिकारी को सस्पेंड क्यों किया गया? यह एक बड़ा सवाल उठता है। आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं? comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।